गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स हमसे पूछा है कि basidiocarp क्या होता है और हमसे पूछा है कि जो इसमें स्पोर्स बनते हैं वो एक्सोजेनस होंगे या फिर एंडोजेनस होंगे। तो जो basidiocarp है वो क्या है? वो फ्रूटिंग बॉडी है बेसिडियोमाइसिटीज़ की, ठीक है? और इसके जो स्पोर्स हैं वो एक्सोजेनस होते हैं। देखो बेसिकली इसमें क्या होता है, जब प्लाज्मोगेमी होती है, प्लाज्मोगेमी का मतलब होता है फ्यूज़न, तो जब दो प्लाज्मा फ्यूज़ करते हैं तो क्या हो जाता है, डाइकैरियोटिक माइसीलिया बन जाता है, ठीक है। एक माइसीलिया जिसके अंदर दो न्यूक्लियस हैं। ये जो माइसीलिया है ये क्या बनाता है, बेसिडियम बनाता है। ये जो माइसीलिया है ये बेसिडियम बनाएगा, ये वाला जो है बेसिडियम ये बनाएगा, ठीक है। ये जो बेसिडियम है ये क्या है, इसका काम है सिर्फ स्पोर्स प्रोड्यूस करना। उन स्पोर्स का नाम है basidiospores, ठीक है। ये जो स्पोर्स हैं ये प्रोड्यूस करता है, इन स्पोर्स का नाम है basidiospores. और ये जो स्पोर्स हैं ये कौन बियर करता है, मतलब कौन सी फ्रूटिंग बॉडी है, कौन सी वो बॉडी है जो इसको बियर करेगी, उसका नाम है basidiocarp. दोबारा देखते हैं, माइसीलिया जो होता है, डाइकैरियोटिक माइसीलिया जो है फंजाई के अंदर, वो क्या बनाता है, बेसिडियम बनाता है, ठीक है। ये बेसिडियम क्लब शेप्ड का स्ट्रक्चर होता है। क्लब का मतलब होता है जो चिड़ी हम वो करते हैं ना, उसमें कार्ड्स में खेलते हैं, ये होता है क्लब शेप्ड, ठीक है। तो ये क्लब शेप्ड का एक स्ट्रक्चर बनाता है, इसको स्पोरेंजियम भी कहा जाता है। स्पोरेंजियम का मतलब जो स्पोर्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो ये कौन से स्पोर प्रोड्यूस कर रहा है, basidiospore, और ये एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस कर रहा है। एक्सोजीनियस मतलब एक्सटर्नली प्रोड्यूस कर रहा है। ये हमें दिख रहे हैं ना स्पोर बाहर से निकल रहे हैं, तो ये है basidiospores. ये जो basidiospores हैं ये इसकी फ्रूटिंग बॉडी जो है जिसको basidiocarp कहते हैं उस पर लगी होते हैं, ठीक है। तो अगर हमें पूछा जाएगा कि basidiocarp क्या होता है, तो ये फ्रूटिंग बॉडी इन बेसिडियोमाइसिटीज़, और जो basidiospores हैं वो कैसे प्रोड्यूस होते हैं, एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं। समझ में आया?